Medical Dost चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मुफ़्त में मिल सके।
हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost चैनल में आप सब लोगों का बहुत ही स्वागत है। आज हम Liv 52 ड्रॉप्स का रिव्यू करेंगे। इस वीडियो में हम बताएंगे इसके ढेर सारे फ़ायदे के बारे में, इसके कंपोजिशन के बारे में और इसका Price क्या है और इस बेहतरीन Liv 52 ड्रॉप कौन सी कंपनी बनाती है, यानी कि सारी बातें हम जानेंगे इस वीडियो में। इसलिए इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप करके मत देखिएगा, इस वीडियो पे लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। जैसे कि सामने आपको ये छोटा सा कागज़ का कार्टन दिख रहा है जो कि Liv 52 ड्रॉप है और कंपनी पे नज़र डालें तो देखिए ये हिमालय कंपनी का बेस्ट प्रोडक्ट है जो कि सिंस 1930 से ये मार्केट में अपनी दवा बेच रही है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा दिनों से मार्केट में इसकी दवा चल रही है। और ये Liv 52 ड्रॉप जो है आयुर्वेदिक मेडिसिन है और ये 60 एम एल के बॉटल में आता है जिसकी Price आपको पचहत्तर रुपये में पड़ता है और ये इज़िली आपको किसी भी मेडिकल स्टोर या केमिस्ट शॉप पे आसानी से मिल जाता है। यहीं इसके Compostion पे नज़र डालें तो देखिए इसमें ढेर सारे हर्बल कंटेंट्स डाले गए हैं, जैसे कि हिमसरा डाला गया है, काश काशनी है, फिर यानी कि ढेर सारे इंग्रेडिएंट्स डालकर इस बेहतरीन Liv 52 ड्रॉप को बनाया गया है, जो छोटे नौ नवजात बच्चों से लेकर पाँच या छः महीने के बीच के बच्चों के लीवर से संबंधित किसी तरह की प्रॉब्लम हो उन्हें दूर करता है। देखिए अक्सर जब छोटा बच्चा पैदा होता है तो आजकल ज़्यादातर देखा जा रहा है कि छोटे बच्चों को पीलिया यानी कि जॉन्डिस की समस्या हो जा रही है। उनमें बच्चों का जो है पूरे बॉडी पीला सा दिखता है और बच्चे अच्छी तरह से दूध वगैरह नहीं पी पाते हैं, साथ में ही बच्चे वोमिटिंग वगैरह करते हैं और उनका वेट भी दिन ब दिन घटता ही जाता है। तो अगर इस तरह की जॉन्डिस यानी कि पीलिया की समस्या है नवजात बच्चों में, जैसे कि पैदाइश के टाइम से लेकर, तो उन बच्चों को हम Liv 52 ड्रॉप दे सकते हैं। या जो बच्चे दो महीने या तीन महीने के हैं जिनकी लैट्रिन बहुत ही कड़ी होती है, जैसे कि कुछ बच्चे हफ्तों में हफ्ते हफ्ते में एक बार लैट्रिन करते हैं या चार दिन पाँच दिन पे लैट्रिन करते हैं तो उन्हें बड़ा तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। जब बच्चों की लैट्रिन ज़्यादा दिन पे होती है तो उन्हें गैस की समस्या होती है या फिर पेट में दर्द की समस्या होती है। तो इस तरह की अगर समस्या हो छोटे बच्चों में तो Liv 52 ड्रॉप देने से उनकी लैट्रिन जो है बिल्कुल मुलायम हो जाता है और वो ईज़िली रोज़ लैट्रिन एक बार या दो बार दिन भर में कर लेते हैं।
जिससे उनका भूख भी अच्छा लगता है, बच्चे अच्छी तरह से दूध पीते हैं और उनका ग्रोथ भी होता है। देखिए, ये लिव फिफ्टी टू ड्रॉप जो है लीवर की बेहतरीन दवा दवा मानी जाती है। जैसे कि लीवर अगर डिसऑर्डर की समस्या है तो उन कंडीशन में भी हम दे सकते हैं, या फिर बच्चों को आ, जैसे कि भूख वगैरह अच्छी नहीं लगती, यानी कि बच्चा अच्छी तरह से दूध नहीं पीता, वेट ग्रोथ नहीं कर रहा है, बच्चे का बॉडी ग्रोथ नहीं कर रही है, तो उन्हें उन तरह के बच्चों को ये लिव लिव फिफ्टी टू ड्रॉप दिया जाता है। या जिन बच्चों का मान लीजिए कि पैदाइश के टाइम से ही या फिर दो महीना तीन महीना हो जाने के बाद उनका जो पेट है बिल्कुल ख़राब रहता है, यानी कि दिन भर में चार बार, आठ बार या दस बार लैट्रिन करते हैं, यानी कि वो लीवर की कमज़ोरी से वो जो दूध पीते हैं उन्हें डाइजेशन नहीं कर पाते हैं, दूध अच्छी तरह से पच नहीं पाता है, जिसकी वजह से बच्चा जैसे ही दूध पीता है वैसे ही लैट्रिन कर देता है। तो ये सारी समस्याएँ लीवर की कमज़ोरी से होता है। तो उन तरह के बच्चों को भी लीव फिफ्टी टू ड्रॉप दे सकते हैं, यानी कि जो बच्चे बहुत ज़्यादा दिन भर में लैट्रिन कर रहे हैं। और ये <clears throat> लीवर को इतना मजबूत बना देता है कि बच्चे दिन भर में सिर्फ दूध ही पीते रहते हैं और दूध पीने, जब बच्चा ज़्यादा दूध पिएगा तो उसका लीवर अगर मजबूत है तो वो दूध उसके बॉडी में लगेगी और धीरे धीरे करके बच्चा ग्रोथ करने लगता है। या फिर मान लीजिए कि बच्चों को हेपेटाइटिस <coughs> की समस्या है, हेपेटाइटिस बी की समस्या है, तो वो भी लीवर का ही एक विकार होता है, तो ये हेपेटाइटिस बी की समस्या को भी दूर करता है बच्चों को। और डोज़ की बात करें तो इसका जो डोज़ है, अगर मान लीजिए <coughs> चार से पाँच के जी का बच्चा है तो उससे हम दस से पंद्रह बूंद दिन भर में दो से तीन बार दे सकते हैं। यहीं Side Effect पे नज़र डालें तो इसका कोई भी Side Effect नहीं है, ये बिल्कुल सेफ़ दवा है क्योंकि आयुर्वेदिक मेडिसिन है। इसे हम कंटिन्यू दो से तीन या चार फाइल भी बच्चों को पिला सकते हैं, जिससे उनका वेट जल्दी से ग्रोथ करने लगता है। तो ये था लिव फिफ्टी टू ड्रॉप के बारे में सब कुछ। अगर आपके मन में कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ हमें कमेंट करें। और भी एक जगह इसका यूज है, जैसे कि अगर बच्चा बहुत ही ज़्यादा वोमिटिंग करता है तो उन कंडीशन में भी दे सकते हैं, या पेट में बहुत ही <laughs> ज़्यादा गैस बनता है, या फिर दूध अच्छी तरह से नहीं पचता, तो ये सारी समस्याओं में लिव फिफ्टी टू बहुत ही बेहतरीन इस ड्रॉप को माना जाता है। तो वीडियो को समाप्त करते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।